नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। और बताइए कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके लिए चिप्स की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो लास्ट तक देखिए और मुझे उम्मीद है कि ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी, क्योंकि हर किसी को यही प्रॉब्लम होती है कि चिप्स काली पड़ जाती है। तो आज मैं आपको इस तरीके से बताऊंगी कि आपकी चिप्स ना ही काली पड़ेगी और ना ही लाल, और लंबे समय तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने पाँच आलू लिया है। आलू आप ना ही ज़्यादा बड़े साइज़ का लें और ना ही छोटे, मीडियम साइज़ का आलू लें और जिसके हम सारे छिलके अच्छी तरह से उतार लेंगे और हम इसको अच्छी तरह से धो लेंगे। सारे आलूओं को हम पानी में डीप करके अच्छी तरह से धो लेंगे। अगर आलू में इस तरह का कुछ हिस्सा छिलके का नहीं निकल पाता है तो उसको हम चाकू की हेल्प से कट करके निकाल लेंगे। आप किसी भी साइज़ के आलू लीजिए, वो तो अच्छी तरह से कट ही जाता है, क्योंकि चिप्स कटर से हम काटेंगे तो वो बहुत आसानी से कट जाएगा। तो ये मत सोचिए कि हमें बहुत अच्छे किस्म का आलू मिलेगा तभी हम चिप्स बना पाएंगे। जैसा भी आपके पास हो आप बना सकते हैं, लेकिन कुछ ट्रिक और कुछ सावधानियों को ध्यान में रखते हुए बनाएंगे तो आपका चिप्स बहुत परफेक्ट बन के तैयार होगा। तो हम यहाँ पे आलू को अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे और इसे हम फिर चिप्स कटर की हेल्प से इसे पतले पतले स्लाइस में काटेंगे। तो हम इसे डायरेक्ट पानी में ही काटेंगे, नहीं तो हमारे आलू काले पड़ जाएंगे। तो हम अगर आप डिज़ाइन वाला चाहें तो वो भी काट सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे प्लेन चिप्स काट रही हूँ। तो इसे हम डायरेक्ट पानी में ही काटेंगे और अब हम इसे चिप्स कटर की हेल्प से सारे आलूओं को सावधानी से काटिएगा कि हाथ पे लगे ना। और इसी तरह से हम आराम से चिप्स को काट लेंगे। अगर पीछे वाला हिस्सा थोड़ा सा बच जाए तो इसे हम साइड कर देंगे। तो देखिए कितनी अच्छी तरह से कट गया है हमारा चिप्स। इसी तरह से हम सारे चिप्स को काट लेंगे। फ्रेंड्स, ये चिप्स हम बिना उबाले बनाएंगे, ना घंटों मेहनत करना है, ना कई दिनों तक इसका वेट करना है। आप फटाफट चिप्स काटिए और इसे धूप दिखाइए और फटाफट फ्राई करके खा लीजिए। इसे उबालने की झंझट नहीं है, हम बिना उबाले ये चिप्स बनाने वाले हैं फ्रेंड्स, जो सालों तक स्टोर करके आप रख सकते हैं और मार्केट से कहीं ज़्यादा बेहतर, क्योंकि आप तो जानते ही हैं कि घर की बनाई हुई कोई भी चीज़ बहुत ही अच्छी और शुद्ध होती है। तो क्यों ना हम घर पे बना करके ही यूज करें, मार्केट का ना लाएं, ना ही अपने बच्चों को खिलाएं, क्योंकि वह हेल्थ के लिए नुकसानदायक होता है।
अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स कि हम चिप्स को कई पानी वाश करेंगे। इसे हम कई पानी अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे। अगर आप इसे कई पानी साफ़ नहीं करेंगे तो चाहे जितनी मेहनत कर लें आपके चिप्स सफ़ेद नहीं बनेंगे। इसलिए आपको आलू को चार पाँच बार धोना चाहिए ताकि इसका सारा स्टार्च अच्छी तरह से निकल जाए, क्योंकि आलू में स्टार्च होता है और जब वो निकलेगा नहीं तो हमारे चिप्स पीले पीले हो जाएंगे। तो इसीलिए हम चार पाँच पानी इसको अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे। अब जब तक इसका पानी एकदम क्लियर ना दिखने लगे, देखिए हम चार पाँच बार इसको धो लिए हैं अच्छी तरह से, तो हमारा पानी एकदम क्लियर दिख रहा है। अब हम इसको चाहें तो ढक करके पानी में डीप करके ओवरनाइट भी रख सकते हैं या तीन चार घंटे के लिए इसे पानी में डीप करके रख देंगे। इससे हमारे चिप्स सफ़ेद तो बनेंगे ही, बहुत क्रिस्पी भी बनेंगे। तो देखिए मैं यहाँ पे चार पाँच घंटे के लिए पानी में डीप करके रख दी थी, तो अच्छी तरह से वो साफ़ हो गए हैं। अब यहाँ पे एकदम उबलता हुआ पानी लेना है, सावधानी से हाथ जले ना। और इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच बेकिंग सोडा, जिससे कि ये बहुत खस्ता बनेगा। तो पानी एकदम उबलता हुआ होना चाहिए। अब हम उसमें सारे चिप्स को डाल देंगे। हाथ से टच नहीं करेंगे क्योंकि पानी हमारा गर्म है, हाथ जल जाएगा। अब हम सारे चिप्स को इसमें एकदम डीप कर देंगे। पानी इतना होना चाहिए कि चिप्स सारे अच्छी तरह से इसमें डूब जाए। अब हम इसे ढक करके आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। ज़्यादा समय तक इसे नहीं रखना है, बस आधे घंटे के लिए रखेंगे। तो इसका देखिए आलू हमारा एकदम ट्रांसपेरेंट हो गया है। एक छन्नी से मैं ऊपर करके दिखाती हूँ, देखिए लग रहा है कि एकदम बॉयल किया हुआ चिप्स है। हम इसे बॉयल नहीं किए हैं, बस गर्म पानी में डीप करके रख दिए हैं। चिप्स अगर आप उबालते भी हैं तो वो ज़्यादा कुक हो जाता है, जिसलिए हमें धूप में फैलाने में भी असुविधा होती है और टूट जाते हैं हमारे चिप्स। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपका चिप्स टूटेगा नहीं। आप एक चिप्स को मोड़ कर देखिए, इतना बॉयल होना चाहिए कि बस वो फोल्ड हो सके। अगर हमारा चिप्स कच्चा रहेगा तो मोड़ने पे टूट जाएगा। तो ये अच्छी तरह से हमारा चिप्स ट्रांसपेरेंट हो गया है और ये मुड़ भी जा रहा है और ये टूटेगा भी नहीं और फैलाने में भी बहुत सुविधा रहेगी। अच्छी तरह से आप इसे धूप में फैला देंगे। अब हम इसे एक छन्नी में छान लेंगे आलूओं को और साफ़ पानी से इसे वॉश कर लेंगे और इसे हम तेज़ धूप में फैलाएंगे। पूरी प्रॉपर धूप निकले तब इसे हम फैलाएं, नहीं तो वैसे भी चिप्स काला पड़ जाता है। और इस तरह से हम कपड़े पे इसे सुखाएंगे। कपड़े पे सुखाने से क्या होता है कि कपड़ा पानी अच्छी तरह से सोख लेता है और जल्दी से सूख जाता है और छुड़ाने में भी सुविधा रहती है। तो हम सारे चिप्स को इस तरह से धूप में फैला देंगे कपड़े पे। तो अब देखिए हम सारे चिप्स को फैला दिए हैं और इसको हम दो दिन अच्छी धूप दिखाएंगे ताकि ये अच्छी तरह से सूख जाए, ताकि स्टोर करने पे ये ख़राब ना हो और लंबे समय तक टिका रहे। तो इसको हम दो दिन अच्छी धूप दिखा लेंगे।
तो देखिए दो दिन धूप दिखाने के बाद हमारा चिप्स अच्छी तरह से सूख गया है और देखिए कितना वाइट वाइट हमारा चिप्स बन कर के तैयार हो गया है। कोई झंझट नहीं, ना ही ज़्यादा देर तक इसमें हमें परेशानियों का सामना करना पड़ा है। फटाफट हम चिप्स काटे और इसको धूप दिखाए और हमारा चिप्स रेडी हो गया है और एकदम सफ़ेद सफ़ेद चिप्स बना है। तो अब हम इसे फ्राई करके आपको दिखाते हैं। तेल एकदम गर्म होना चाहिए। जब हमारा तेल अच्छी तरह से गर्म होगा तो चिप्स जल्दी जल्दी निकलेगा और तेल गर्म नहीं रहता है तो ज़्यादा टाइम लगता है चिप्स फ्राई करने में, तो वही चिप्स बहुत कड़क हो जाते हैं और लाल लाल फ्राई होते हैं। तो इसलिए तेल गर्म होना चाहिए ताकि झटपट तुरंत चिप्स को डालें और फटाफट उसमें से निकालें। ज़्यादा देर तक फ्राई नहीं करेंगे, नहीं तो चिप्स लाल हो जाएंगे। और इसी तरह से हम सारे चिप्स को फ्राई कर लेंगे। और इसको तेल में डालने के बाद चलाते रहिए और फटाक से निकालिए इसको तेल से। ज़्यादा देर तक तेल में नहीं छोड़ना है, नहीं तो ये कड़क भी हो जाएंगे और लाल भी हो जाएंगे। तो ये चिप्स बहुत खस्ता और एकदम सफ़ेद सफ़ेद चिप्स बना हुआ है फ्रेंड्स। आप भी इस ट्रिक्स को ज़रूर आजमाइएगा और हमें कमेंट करके बताइए कि ये चिप्स की रेसिपी आपको कैसी लगी फ्रेंड्स। अगर अच्छी लगी तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करिएगा फ्रेंड्स। देखिए एक चिप्स को पास से तोड़ करके दिखाती हूँ कितना खस्ता और क्रिस्पी है और बहुत आसानी से बन गया है फ्रेंड्स। तो इसी तरह से हम आपके लिए नई नई वीडियो लाते रहेंगे। तो देखिए है ना एकदम मार्केट जैसी चिप्स बन करके तैयार हो गई है। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.